एक audition की script है, जिसमें ये character पागल है, तुम पागल हो और वो कुछ भी बोले जाता है, मैं इसकुछ भी बोर रहा है, मैं पागल नहीं हूँ, पहले मैं मूर्गे काटता था, फिर मशली काटने लगा, और अब एक मैने से बकरे भी काटने लगा, एक दिन मेरी उंगली कट गई ये doctor के पास पट्टी करने गया, पट्टी कराने गया, पट्टी तो बंद गई, और जैसे ही उठा, तो चकर खा के गिर गया, होश आया तो doctor बोले खून की कमी है, मैंने बोला जानवर के खून से कमी पूरी हो जाएगी, वो बोले पागल हो क्या, तुम्हें इंसान के खू पी जुका हूं। आज जाओंगा दॉक्टर के पास, पता तो चले खोन की कमी पूरी हुई या नहीं हूं। कोई सेंस नहीं है ना बातों में, कोई मीनिंग नहीं है। मेंटली रिटायर्ड है उसका दिमाग उसके कंट्रोल में नहीं है। दॉक्टर के पास क्या है पत्टी कराने, पत्टी तो बन गई। पत्टी बन गई। और जैसे ही उठा तो चक्का खाके गिरा। दॉक्टर बोला, खोन की कमी है। मैंने बोला, जानवर के खोन से कमी पूरी हो जाएगी। बच्चे पुछते ना, पपा पपा यह से हो जाएगा, सर यह हो जाएगा, जानवर के खोन से कमी पूरी हो जाएगी। वो बोले, अब वो बोले में मैंने कहा कि उसका स्ट्रिक्टनेस डाल दिया। वो बोले, पागले क्या, तुमें देख, वेरेशन देख, वो बोले, वो बोले, पागले क्या, वो बोले भी नॉर्मा रखाया मैंने। मैंने बोला, मैंने बोला, मैंने बोला, जानवर के खोन से कमी पूरी हो जाएगी। वो बोले पागले क्या देख चेंज कैसा किया वो बोले पागले क्या तुम्हें इंसान की खून की जरूरत है वहां क्या क्या मैंने डॉक्टर समझदार डॉक्टर की तरबाद की पहले क्या वो बोले पागले क्या तुम्हें इंसान की खून की जरूरत है बच्चा ऐसे नही पिर तुम लुक आवे, तो अपने लोगों को मारना शुरू कर दिया, अब तक 56 लोगों का खुन पी चुका हो, आज जाओंगा डॉक्टर के पास, अब यहाँ पे लाइन क्या है पता है, अब जाओंगा डॉक्टर के पास, आज जाओंगा डॉक्टर के पास, पता तो चले फुन की कमी पूरी हुई या नहीं यही तो खेले पर अधना एक्टर गलतीया क्या करते हो सब को एक ही मूड में बोल कि यह तो तो कैमेरे को फेंस नहीं करते या तो पूरा 100% उसमें नहीं डालते खुद को यह एक लिच्टरोल नहीं हो ता ओर एक्टिंग हो जाती है अंडर जाती है तो एकड़म बैलेंस पराबबर जितना जहां चाहिए उतना ही होना चाहिए पादा रियो मैं परने में आप मुझी काटना थे पर भुझी काटने लिए उन्हें एक मेने से बखरी दिकाश्ट नुपाँ ते अचारफ पर पाउड़ी करते हैं कि दोप्र के पास अपट्टी गराए पट्टी तो ते भी बिए लेको जैसे होता चकर नगी बिरुए आप होशार तो डोक्र ने काट पूर्थ की लिए मैंने तावगे जान देंसे काटने हो जाए ते तो बोले पालो तो है एकसान की पूर्थ की सल उतना है बस तबीसे मने अजने लोगों काटर सुरू किया और अब तक चंपन लोगों को अजना कि नदे चुपाँ गुण कर फाहितों कि आ पागलपन है क्या पागलपन यह है कि उसका दिमाग नहीं चलता अच्छे बुरे की समझ उसको नहीं होती है उसे कहते है पागल है और जो समझधार है उसको तो चलता है, कि नर्त करना चाहिए, यह करना चाहिए वहहीं amendment है, यह करना कैड़ा यह फरकम कि एक text करता हूं, फिर मेरे पिछए बोलो, 족म अब ठीक लग रहे इनि balloons तो उसका करना है दो मैं पागल नहीं हूं तो नो मैं Chop subject पहले मैं मुर्गे काटता था अब वो बिचारा पागली है न वो उसको क्या अकल है पागल है इसलिए डायरेक्ट मुर्गे काटने पेचला गया है हाँ हाँ रडी स्टाट मैं मैं पागल नहीं हूँ अब और कन्विक्शन के साथ बोल रहा है नो कि मुझे पागल मत समझ तो इसलिए अब ऐसे बूलेंगे मैं पागल नहीं हूँ तो वो मजाने मैं भागल नहीं हूँ पहले मैं मुर्गे काटता था फिर मस्ली काटने लगा और अब एक महिने से बकरे भी काटने लगा एक दिन मेरी उंगली काट गई ड़क्टर के पास पट्टी कराने गया पट्टी तो बन गई और जैसे उठा तो चक्कर खाके गिर गया और होश में आया तो ड़क्टर बोले खोन की कमी है मैंने बोला जानवर के खोन से कमी पूरी हो जाएगी थोले पागल हो क्या तुमें इंसान के खुन की ज़रुत है तो अपने ही लोगों को काटना स्कूरू किया अब तक जपन लोगों का कौन पी चुकाओ अज जाओंगा रक्टर के पस पता तो चले खुन की कभी पुरी हुई या दे कर जा था पाग्ल नहीं है यह उता थे सच है तो जल यह और कंविक्षों लेक्ष और कारेक्र बनेगा कैसे शको डिफरेंट मैं पागल नहीं हूँ पेले मैं मूरगे काट्ता था था फिर मचलिया काटने लगा और अब एक मैने से बकरे काटने लगा हूँ एक दिन मेरी उंगली कट गई डॉक्टर के पास पट्टी कराने गया पट्टी तो बंद गई और जैसे उठा तो चक्कर खाकर गिर गया होश आया तो डॉक्टर बोले खोन के कमी है मैंने बोला जानवर के खोन से कमी पूरी हो जाएगी वो बोले पागल हो क्या मैंने बोला ठीक है तुम्हें इंसान के खोन की जरूरत है तो अपने ही लोगों को काटना शुरू किया अब तक चपन लोगों का खोन पी चुका हो आज जाओंगा डॉक्टर के पास तो पता चले खोन की कमी पूरी हुई या नहीं पागल लगेगा क्या है अब ही जो स्क्रिप्ट मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ कि इस तरीके से भुलो ऐसे करेक्टर बनाओ ये स्रिप मैं फॉर्मूला दे रहा हूँ ये ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ वैसे ही आप करो आपको फॉर्मूला लेना है और अपनी स्क्रिप्ट बनाने का तरीका सीखना है कि जिस तरीके से मैं उसमें एक्स्प्रेशन्स अड़ कर रहा हूँ जिस तरीके से voice modulation एड़ कर रहा हूँ, जिस तरीके से उसको जिन्दा बना रहा हूँ, वही चीज़े आपको करनी आनी जाएँ. जिसे डांस सीखते हैं हम लो, तो डांस के पहले स्टेप सीखते हैं न, तो वैसे audition की script prepare करने के steps मैं आपको सिखा रहा हूँ, धीरे धीरे आपको खुद को उसमें महारत आएँ.